हाई गाइस मेरा नाम है विपोल और वेलकम इन माई यूटूब चैनल तो दोस्तो जब मैंने फोन को नया बाई किया था तो जिस स्पीड के साथ हमारा फोन चार्ज हो रहा था अब उस स्पीड के साथ चार्ज नहीं होता है अब हमारे फोन में स्लो चार्जिंग इसू आ विडियो को अगर आप कंप्लीट देख लेता हो तो आपके फोन में स्लो चार्जिंग इसू नहीं आएगी तो वीडियो को स्टार्ट करने इस पहले आप मारे वीडियो को लाइक कर दो इस वीडियो का लाइक एम हम 200 लाइक एम रख रहे हैं जल्दी इसको कंप्लीट करा देना साथ में चैनल पर नए हो तो चैनल को भी स्क्राइब कर लेना तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों जब अपने फोन को आप चार्ज लगाते हो तो आपको उस टाइम यह चेक करना है कि आप जो एडाप्टर यूस कर रहे हो और आप जो डाटा केबल वो औरिजनल है या नहीं है क्या कभी-कभी ऐसा होता है कि जो डाटा केबल होता है वो दूसरे डाटा केबल के साथ चेंज हो जाता है तो आपको एक बार इसको चेक कर लेना है अगर और और आपका डाटा केबल नहीं है तो आपके फोन में स्लो चार्जिंग इसू आएग तो उसको आप change कर कर original data cable , यूज़ करें आपो यह भी च्छक कर लेना है , जो data cable subscribe teams are be the channel नहीं हुआ है अगर तो आपको condition news Nahira phone जो है अच्छी तरीके से चार्ज नहीं होपाएगा क्या होता है , जो data cable होता ना हो मतलब use करते करते थोड़ा फोल्ड हो जाता है उसका वायर एकदम कट टाइप जाता है तो आपको इसको चेक कर लेना है कि अगर आपका डाटा केबल कहीं से डामेज हुआ है तो आप उसको नया उरिजनल यूज करें आप जिस कंपनी का स्मार्टफोन यूज कर रहे हो उस कंपनी के ऑफिसियल साइट स जाकर उसको आप नया बाय करको उसको यूज करेंगे तो आपके फोन में यह प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आप कोई इसा भी मार्केट से डूब्लिकेट डाटा केबल यूज करते हो तो आपका फोन 100% स्लो चार्ज होगा इन दोनों सिंबल से ट्रिक को आपको जरूर सब्सक्राइब को देखना रहा दोस्तों कि डी लाइप में यह का लώρα हम आपको इसको चेप नहीं कर पाते हैं अब मैं दोस्तों आपको तीसरे ट्रिक बताता हूं क्यों आपका फोन स्लो चैर्ज होता ऐस आप पूर्फोन को यूज़ करने के बाद आपका फोन राएगा तो आप अपने फोन को चार्जिंग लगाएंगे तो आपका फोन वहाँ पर स्लो चार्ज होगा और काफी लंबा समय ले लेगा आपका चार्जिंग मतलब फुल होने में तो आपको ऐसा नहीं करना है, आप फोन को थोड़ी दिर रख दें, थोड़ा वो खूल हो जाएगा तब आप चार्जिंग लगाते हैं, तो मतलब जो आपका फोन है, वो अच्छी तरीके से काफी अच्छी स्पीड पकड़ेगा, जो उसका स्पीड होता है, वो स्पीड करना है, क्योंकि जब हम फोन को चार्ज लगाकर यूज करते हैं, तो वहाँ पर हमारा CPU GPU प्रोसेस करता है, वहाँ पर हमारा फोन हीट होने लगता है, जब हीट होने लगेगा, तो वहाँ पर आपका फोन जो अच्छी तरीके से मतलब चार्ज नहीं हो पाता है, तो आपको तो ऐसा नहीं करना है कि फोन को चार्ज ही होने देना है तो हाँ पी आपका अच्छी तरीके से फोन चार्ज होगा और उसको डिस्टर्बिन्स नहीं होगा and guys last trick मैं आपको बता रहा हूँ जब भी आप फोन को चार्ज लगाने जा रहे हो तो आपको क्या करना है यहाँ पर recent बार में जितने भी applications होते हैं सबको आपको remove कर देना है अपको mobile data को off करकर phone को चार्ज लगाना है इससे आपका silentty आपका phone जो है अच्छी तरीके से चार्ज होगा और आपको काफी लंबा battery backup देगा दोस्तों यह कुछ simple से reason होते हैं जिसके बाज़ा से आपका phone slow charge करता है तो आप इन tricks को अगर आप यूज करते हैं तो आपके phone में slow charging issue नहीं आएगी आप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना साथ में चैनल पर नए हो तो चैनल को भी subscribe कर लेना तो मिलते हैं ऐसे इंट्रिस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए good bye